बिहार से सफाया होने के बाद भारतीय जनता पार्टी का सफाया होगा गुजरात से और आने वाले मुंबई के बीएमसी चुनाव से। ये आगाज सिर्फ मैं शिंदे के लिए करना चाहता हूँ, स्पेशल शिंदे के लिए, जो बेमानी से देश के लोकतंत्र की, संविधान की धज्जियां उड़ाकर मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठे हैं। अब उनका भी नंबर है कि वो भी महाराष्ट्र से जाने वाले हैं। आप लोग अब ये देखिएगा कि भारतीय जनता पार्टी के द्वारा नीतीश कुमार के ऊपर या तो अब ईडी की कार्रवाई करवाई जाएगी या फिर अब उनके घोटाले उजागर किए जाएंगे, क्योंकि अगर कोई व्यक्ति बीजेपी का साथ छोड़ छोड़कर अन्य पार्टी या अन्य दल में जाता है तो भारतीय जनता पार्टी उसको रोकने का एक ही तरीका निकाल रखा है और वो है या तो सीबीआई या ईडी या फिर इनकम टैक्स के जरिए उनके घरों पर रेड पड़वानी शुरू की जाएगी। और आज भारतीय जनता पार्टी का जिस तरीके से सुबह से बौखलाहट बढ़ी पड़ी है, जिस तरीके से नीतीश कुमार ने सोनिया गांधी से बातचीत करी है और लालू प्रसाद यादव भी बाहर हैं, इससे पहले लालू यादव से भी बात कर चुके हैं, कुछ दिन पहले आपने देखा ही होगा। तो बिहार के अंदर ये इस प्रकार के समीकरण ये दर्शा रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी का अब बिहार से सुपड़ा साफ होने वाला है, क्योंकि हर एक दल ये जानता है कि बीजेपी दल नहीं, ये दलदल है और इस दलदल में अगर कोई भी दल मिल जाता है तो वो इस दलदल का शिकार हो जाता है। तो नीतीश कुमार अब इस दलदल से निकलना चाहते हैं और नीतीश कुमार इसलिए इस दलदल से निकलना चाहते हैं क्योंकि वो समझ चुके हैं कि भारतीय जनता पार्टी उनका अस्तित्व और उनका वर्चस्व खत्म कर देगी। जिस नीतीश कुमार ने भारतीय जनता पार्टी को बिहार के अंदर पैर रखने का मौका दिया, वही भारतीय जनता पार्टी आज नीतीश कुमार का सफाया करना चाहती है। लेकिन नीतीश कुमार अपना सफाया होने से बचने के लिए भारतीय जनता पार्टी का दामन छोड़ रहे हैं और अगर भारतीय जनता पार्टी का नीतीश कुमार दामन छोड़ेंगे तो ये देश के लोकतंत्र के लिए एक बहुत अच्छी बात होगी कि भारतीय जनता पार्टी के कहीं से तो सफाया हुआ।
लेकिन कह रहे हैं कि जो मीडिया में चल रहा है या अफवाहें हैं, जो नीतीश कुमार हैं वो कहीं नहीं जाने वाले हैं।
हाँ, ये मीडिया में जब ये चलता है कि मोदी जी प्रधानमंत्री बनने वाले हैं दोबारा से, तो अफवाह नहीं होती है, ठीक है ना। लेकिन जहां बीजेपी की सरकार गिरने की बात हो जाए तो अफवाह होती है। नीतीश कुमार को अगर अपना ज़मीर को जिंदा रखना है और नीतीश कुमार को अगर बिहार में वापस वोट पाना है या फिर लोगों से वो उम्मीद रखते हैं कि उनको वापस से वोट दें, तो उनको बीजेपी का दामन छोड़ना होगा। और इसी के साथ साथ एक सलाह मैं मुकेश सहनी को भी देना चाहता हूँ, जो वीआईपी पार्टी से हैं, उनको भी देना चाहता हूं कि उनको भी भारतीय जनता पार्टी का दामन जल्दी ही छोड़ देना चाहिए, क्योंकि अगर ये लोग बीजेपी का दामन नहीं छोड़ेंगे तो उनके पास जो भी सीट आई हैं अगली बार वो भी सीट नहीं आएंगी, उन सीटों पर भी बीजेपी का दबदबा हो जाएगा।
बीजेपी तो कितना इज्जत दे रही है नीतीश कुमार जी को, कम सीट होने के बाद भी सीएम बना दिया।
वो तो आप देख ही रहे हैं कितनी इज्जत दे रही है। अभी आपने देखा होगा कि हाल ही में एक बैठक हुई थी दिल्ली के अंदर, उसमें भी नीतीश कुमार ने भाग नहीं लिया था, नीतीश कुमार ने हिस्सा नहीं लिया था। फिर भारतीय जनता पार्टी के द्वारा भी एक कानून और एक प्रस्ताव भी पारित हुआ था जिसको नीतीश कुमार ने मना किया, ये बिहार के अंदर लागू नहीं होगा। तो बिहार के अंदर जिस प्रकार से राजनीतिक खलबली लगातार जारी है, उसके मद्देनजर रखते हुए यही लगता है कि बिहार के अंदर अब सरकार गिरने वाली है। और दूसरी बात मैं आपको ये भी बता दूं कि अब की बार देश के लोग बड़ी समझदारी के साथ वोट डालें, क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी नहीं बनेंगे। क्योंकि आपको याद होगा कि जब 2014 में प्रधानमंत्री जी प्रधानमंत्री बने थे और उससे पहले जब मुख्यमंत्री बने तो प्रधानमंत्री मोदी जी ने पिचहत्तर साल की उम्र के सभी नेताओं को हटा दिया था। पिचहत्तर साल की उम्र के सभी नेताओं को हटा दिया था। और दूसरी बात, जिसका सबसे बड़ा उदाहरण है लाल कृष्ण आडवाणी, आपने देखा होगा, ठीक है ना।
हम्म हम्म।
लाल कृष्ण आडवाणी जो प्रधानमंत्री का ख्वाब देखते देखते खुद एक ख्वाब बन के रह गए, बीजेपी में उनके कोई वर्चस्व, कोई अस्तित्व नहीं बना बचा है। ठीक उसी प्रकार से नरेंद्र मोदी जी अब चौहत्तर साल के हो गए हैं, ठीक है ना। तो क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी आने वाले वक्त में चौहत्तर साल के हो जाएंगे? तो क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी दोबारा प्रधानमंत्री बनेंगे?
चौबीस में तो
बनेंगे ना।
नहीं बनेंगे।
प्रोजेक्ट कर दिया ना, चौबीस के लिए, चौबीस के लिए।
अमित शाह जी ने बोल तो दिया अब अगला पीएम बनेगा।
तो फिर भारतीय जनता पार्टी ने पचहत्तर साल की उम्र के नेताओं को क्यों हटाया, बताइए ना। पहले तो नियम, नीति और कानून आप ही बनाते हैं, फिर उनकी धज्जियां भी आप ही उड़ाते हैं, ये बताइए ना आप मुझे। तो बीजेपी अपने लिए कानून बनाती है, अपने फायदे के लिए कानून बनाती है।
लेकिन बिहार से एक सवाल लेंगे, आरपी सिंह कह रहे हैं कि जो नीतीश कुमार है वो डूबता हुआ जहाज है,
जी। अरे भैया, डूबता हुआ जहाज तो इस देश के अंदर बीजेपी है, जो भी इस पे सवार होगा वो डूबेगा। और यही बात शिवसेना ने समझी और शिवसेना ने इंतजार किया है अभी, और इंतजार किया है चुनाव के वक्त का, क्योंकि उसको पता है कि बीजेपी एक डूबता हुआ जहाज है। इसीलिए शिवसेना के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे और महाराष्ट्र की जनता आज भी शिंदे को जो है वो मुख्यमंत्री के रूप में नहीं देखती है, वो आज भी उद्धव ठाकरे को मुख्यमंत्री के रूप में देखती है। और महाराष्ट्र की जनता आने वाले बीएमसी के चुनाव में ये बात बीजेपी को और शिंदे को दिखा देगी कि आप किस लेवल के नेता हैं, आप किस प्रकार की राजनीति करते हैं और आपको एक नेता को किस प्रकार की तवज्जो दी गई और आपने किस प्रकार से लोकतंत्र की धज्जियां उड़ाई और सीबीआई, ईडी की रेड से बचने के लिए आपने बीजेपी का दामन थामा और आपने सरकार गिराने का काम किया।
तो क्या नीतीश कुमार को यह आभास हो गया है कि हमारी पार्टी भी बीजेपी तोड़ने वाली है, इसलिए वो भागना चाह रहे हैं?
नीतीश कुमार समझ चुके हैं कि भारतीय जनता पार्टी उनका अस्तित्व, उनका वर्चस्व सब कुछ समाप्त कर देगी और आने वाले वक्त में जदयू जो है वो समाप्त हो जाएगी अगर बीजेपी के साथ रही। और ये बात नीतीश कुमार समय रहते समझ चुके हैं, इसीलिए नीतीश कुमार दिखाना चाहते हैं अपना अस्तित्व, अपना वर्चस्व कि वो किस प्रकार से भारतीय जनता पार्टी को मुंहतोड़ जवाब दे सकते हैं। और अगर नीतीश कुमार ने अपना बहुमत वापस ले लिया तो भारतीय जनता पार्टी की सरकार, बीजेपी की सरकार उत्तर वहां से बिहार से गिर जाएगी और जिसका असर आपको गुजरात और हिमाचल चुनाव में भी देखने को मिलेगा।
लेकिन भाजपा कहती है कि जो क्षेत्रीय पार्टी, जो छोटी पार्टी है, हम उनको इज्जत देते हैं, सम्मान देते हैं, तो
आप उनको कोई इज्जत और कोई सम्मान नहीं देते हैं, बल्कि आप उनका इज्जत और सम्मान समाप्त कर देते हैं। आपके साथ क्षेत्रीय पार्टियां मिलती इसलिए हैं क्योंकि आप उनको ईडी और सीबीआई के जरिए डराते हैं।
डराते हैं।
आप ईबी, ईडी और सीबीआई के जरिए उन्हों के घरों पर रेड पड़वाते हैं, उन्हों के घर में आप उनको दबाव डालते हैं, उनके बच्चों को गिरफ्तार करवाते हैं। क्योंकि पहले बीजेपी आपको मुसीबत देती है और उसके बाद उस मुसीबत से निकलने का तरीका भी बताती है। तो या तो अगर आप बीजेपी का दामन थाम लीजिए, नहीं तो आपको उठाकर जेल में डाल दिया जाएगा। इसका सबसे बड़ा उदाहरण लालू प्रसाद यादव है। लालू यादव अगर आज भी बीजेपी के ज्वाइन करने की बात कह दे तो उनके ऊपर से चारा घोटाले का आरोप साबित जो हुआ था वो सब कुछ हट जाएगा, उनको चारा घोटाले से मुक्ति मिल जाएगी।
लेकिन सर,
लेकिन लालू यादव ने, सुन लीजिए, लालू यादव ने जेल जाना मंजूर समझा, लेकिन बीजेपी का दामन थामना मंजूर नहीं समझा। अब यही बात नीतीश कुमार को भी समझ में आ गई है कि अगर वो बीजेपी के साथ रहेंगे तो उनका अस्तित्व और वर्चस्व समाप्त हो जाएगा।
लेकिन जो पलटू राम का इल्जाम लगता, आरोप लगता नीतीश कुमार का, फिर लगेगा कि मुख्यमंत्री के लिए कुछ भी कर सकते हैं, कहीं भी जा सकते हैं, ये भी तो कहेंगे लोग।
तो बीजेपी क्या, एक बात मुझे बताइए, आप मुझे बताइए ना, बीजेपी पलटू राम नहीं है? बीजेपी तो पलटू राम है। बीजेपी क्या करती है जम्मू कश्मीर के अंदर? जब महबूबा मुफ्ती के साथ सरकार बनाती है तो क्या करती है, और उसके बाद जब सरकार नहीं बनती है तो महबूबा मुफ्ती को गलत भी बताती है। तो पहले जिस जो आपके साथ हो जाए वो राजा हरिश्चंद्र कहलाएगा, राजा हरिश्चंद्र की छठी औलाद कहलाएगा, और जो आपके साथ नहीं हो वो देशद्रोही कहलाएगा। ये आप कहना चाहते हैं। आप पलटू राम भी तो हैं, आपसे बड़ा पलटू राम कौन है? बीजेपी से बड़ा पलटू राम कोई है? और ना ही कोई देखने को मिलेगा। तो आप सभी लोगों को भी ये बात समझनी चाहिए। और मैं आपको बता दूं कि अभी बीजेपी का इस देश से पूरी तरीके से सफाया हो रहा है। 2024 में नरेंद्र मोदी का सफाया होगा। जय हिंद जी।
एक आखिरी आखिरी सवाल है, मुख्यमंत्री कौन होगा, तेजस्वी या नीतीश कुमार? किसको होना चाहिए?
वो तो वो तो वक्त बताएगा कि मुख्यमंत्री कौन बनेगा, और ये फैसला बिहार की जनता का है। ये फैसला कोई नीतीश कुमार भारतीय जनता पार्टी का नहीं है, ये फैसला बिहार की जनता का है। बिहार की जनता जिसे चुनेगी वो बिहार,
बिहार की जनता के लिए कौन काम अच्छा करेगी? अगर?
ये बिहार की जनता बता सकती है ना, ये बिहार की जनता बता, बता सकती है, ये नेता दल की मीटिंग बता सकती है। जब नेताओं की मीटिंग बैठेगी, तमाम दलों की, विपक्ष के नेताओं की मीटिंग बैठेगी और तमाम चीज़ों पर चर्चा होने के बाद ही ये तय किया जाएगा कि मुख्यमंत्री कौन बनेगा।
रवि किशन का एक फोटो बहुत वायरल हो रहा है।
जी
वो कैमरा को सलाम कर रहा है।
इसमें तिरंगा पीछे है।
जी, किसको?
क्या कहेंगे इस पर?
तिरंगा पीछे है और कैमरे को सलामी दे रहे हो।
तो ये सारे फोटोग्राफर है ना, सारे फोटोग्राफर हैं, चाहे नीतीश कुमार हों, वो नीतीश कुमार, नरेंद्र मोदी हों, नरेंद्र मोदी हों, चाहे फिर उसके साथ साथ ये आपके रवि किशन हों, सारे फोटोग्राफर हैं। तिरंगे की इज्जत तो करना चाहते जानते नहीं है, तिरंगे को तो कमर दिखा के खड़े हैं और सामने फोटो कैमरे को सल्यूट कर रहे हैं। ये आप देख रहे हैं ना, ये सारे के सारे फोटोग्राफर हैं और ऐसे लोगों को अब बिहार की जनता मुंह तोड़ जवाब देगी। अब ये पुराना बिहार नहीं है कि मुंह में गुटखा और पान चबाकर यहाँ के लोग निकलते हैं। अब बिहार जो है वो I S I P S बनाता है, बिहार देश बनाता है, ठीक है ना। और बिहार हो, उत्तर प्रदेश हो और तमाम जगह हो, ये देश के लोग अब समझ चुके हैं कि अब यहाँ पर वोट जो है वो हिंदू मुसलमान के नाम पर नहीं, शिक्षा, बेरोजगारी और महंगाई के नाम पर पड़ता है। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।